हेलो गाइस, ये जो आप जगह देख रहे हैं ये Reasi Railway Station के पास धर्म ब्रिज की फुटेज है और यहाँ की अपडेट पिछली वीडियो में आपने दी थी। अगर वो वीडियो आप देखना चाहते हो तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और उसके बाद की क्या प्रोग्रेस हो चुकी है उसके बारे में बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये नीचे आप वाल देख रहे हो, कंक्रीट वाल, इसको उठाया जा रहा है। पहले यहाँ पर ये कंक्रीट वाल नहीं थी, ये बस बीस से पच्चीस दिन के स्पैन के अंदर ये सारा प्रोग्रेस हुआ है। और यहाँ पर ये बिल्डिंग ऑलमोस्ट कंप्लीट होने की कगार पर, देखो कंप्लीट हो चुकी है, प्लास्टर वगैरह हो चुका है। और इसी के साथ ही ये देखिए आप आगे पीछे का जो जितना सामान था उसको उठाया जा रहा है और साथ ही बिल्डिंग के इस जगह के पास से ये रोड खत्म हो चुका है और इस कंक्रीट वाल को ऊपर उठाया जाएगा और इस जगह को बाद में फिल कर दिया जाएगा और ताकि यहाँ पर जाने के लिए एक रोड बनाया जा सके। इस जगह पर आप देख रहे हैं बीच में यहाँ पर अभी रोड नहीं बचा है, पहले यहाँ पर रोड हुआ करता था। बस इसी कंक्रीट वाल को उठाकर फिल करके यहाँ पर रोड भी बनाया जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। और अब आप धर्म ब्रिज की साइड फुटेज देख लीजिए। साइड से कुछ ऐसा दिखता है। यहाँ पर पूरा घुमाकर आपको ये दिखा देता हूँ छोटा सा ब्रिज जो है, बस यही जो ब्रिज है ये ये अंजी खाड़ ब्रिज से आने वाले टनल को मेन Reasi Railway Station के साथ जोड़ता है। और बीच में देखिए किस तरह से स्पैन को जोड़ा गया है, एक थोड़ा नीचे रखा है, एक ऊपर रखा है। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। मेन Railway Station यहाँ पर बनाया जा रहा है, वहाँ पर क्या प्रोग्रेस हो चुकी है बस उसी तरफ आपको लेके जा रहा हूँ। वहाँ पर एक कंस्ट्रक्शन साइट थी यहाँ येलो क्रेन के नीचे, और इसकी भी अपडेट बताऊंगा। तो अब काफी एरिया को प्लेन कर दिया गया, पहले ये इतना उबड़ खाबड़ हुआ करता था और काफी सामान यहाँ से शिफ्ट कर दिया गया दूसरी जगह पर। और ये सामने का येलो क्रेन आप देख रहे हैं, यहाँ पर कंस्ट्रक्शन साइट थी, यहाँ पर डेस्क बनाकर जो Reasi Railway Station बन रहा है ब्रिज के ऊपर, वहाँ उस ब्रिज को बनाने का काम जो होता था इसी कंस्ट्रक्शन साइट के अंदर होता था। तो जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पर से ये क्रेन उठा दी गई है और ये जगह इसके नीचे यहाँ पर पहले एक डॉकयार्ड टाइप बना था, यहाँ कंस्ट्रक्शन साइट थी, यहाँ पर सारा मटेरियल बना के पुल पर ले जाया जाता था और आज ये यहाँ पर उठा दिया है। अब इसी जगह को लेवल करने का काम चल रहा है। वहाँ पर दो मशीनें आप काम लगी देख रहे हैं। और इसी साइड यहाँ पर है धर्म ब्रिज, वो ब्रिज जो टनल के साथ दोनों टनल को कनेक्ट करेगा, ये एक छोटा सा। और फिलहाल ये सारा Railway Station का ही पार्ट है। यहाँ पर आप सिंगल ट्रैक देख रहे हैं, यहाँ सिंगल ट्रैक प्लेटफॉर्म ऊपर है। और जब आप इस स्टेशन पर एंटर होने की बात करते हैं तो यहाँ पर से डबल ट्रैक बनाया जाएगा। और वो ऊपर आगे का ब्रिज देख रहे हैं, ये भी Railway Station का पार्ट है। और यहाँ इस उस ब्रिज के ऊपर भी डबल ट्रैक है, वो दो ट्रेन से यहाँ से वहाँ तक रुक सकती हैं। और पूरा ट्रैक बता दूं, ये ब्रिज, ये टनल है, यहाँ से ब्रिज जैसे ही इस Railway Station को जोड़ता है, यहाँ से ही सीधे Railway Station शुरू हो जाता है। और वो आगे का जो हिस्सा है वो ब्रिज वाला पार्ट, वो भी इसी Railway Station का हिस्सा। और उसी के आगे आप जूम करके दिखा दूं, आगे आप टनल देख रहे हैं, वो Reasi वाला जो टनल नंबर फाइव है वो आपको दिखा रहा हूँ, और वो भी इसी Railway Station का ही हिस्सा है। उस टनल के अंदर भी डबल ट्रैक कुछ अंदर तक हंड्रेड मीटर तक एक ट्रेन सकती है। और इसी के साथ इसकी साइड पर बढ़ते हैं तो ये सब अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग्स हमें यहाँ पर देखने को मिलती हैं। अब अब इनको देखकर आप आइडिया लगा ही सकते हो कि और कितना टाइम यहाँ पर लग सकता है। और ये कंस्ट्रक्शन साइट कुछ इस तरह की दिखती है अभी। और उससे थोड़ा आगे बढ़ते हैं तो यहाँ ऊपर से कुछ नज़ारा इस तरह का दिखता है इस ब्रिज के पिलर्स का और इस ब्रिज का काफी खूबसूरत। और ये ऊंचाई आप देख सकते हैं कितनी ज्यादा ऊंचाई से इसको उठाया गया है। तो अगर इस ब्रिज की हाइट की बात करूँ तो एक सौ पाँच मीटर इसकी हाइट है जमीन से। और ये सेंटर का जो इसका सबसे बड़ा पायर है, सबसे बड़ा पिलर, उसकी हाइट एक सौ पाँच मीटर की है। तो एक सौ पाँच मीटर की हाइट पर ये Railway Station अभी बनेगा। तो आगे उस तरफ Reasi वाले एंड से हम आ सकते हैं। और यही ब्रिज है जो मेन, जिसके ऊपर डबल ट्रैक Railway Station बनेगा और इसी की हाइट एक सौ पाँच मीटर है जमीन से लेकर। तो यहाँ पर अभी कंस्ट्रक्शन चल रही है, ये पूरी रॉ फुटेज आपको मैं दिखा रहा हूँ बेस पॉइंट पर जाकर यहाँ पर क्या वर्क चल रहा है। अभी वर्क प्रोग्रेस में है। आप मशीन्स की वॉइस यहाँ पर सुन सकते हैं किस तरह की कंस्ट्रक्शन साइट पर मशीनों की वॉइस अभी भी लगातार हो रही है। सो गाइस अब बात कर लेते हैं रेक्टिफायर्स और ट्रांसफार्मर की। जब से ये लाए हैं एक दो महीने से यहीं पर पड़े हैं, प्रॉपरली इनको अभी इंस्टॉल नहीं किया गया है। अभी इंस्टॉल इनको किया जाएगा जब ये कंस्ट्रक्शन का काम I think पूरा होगा और जब यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत होगी। और फिलहाल अभी तक इनको इस तरह से कुछ टेम्पररी टाइम के लिए की जगह पर स्टेबल रखा गया है और इनकी जो लोकेशन है यहाँ पर इनको इंस्टॉल किया जाएगा, उस जगह की कंस्ट्रक्शन काम चल रहा है। जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं कुछ यहाँ पर इनको इंस्टॉल किया जाएगा। और काफी high power transformer and rectifier ये है। I think इन्हीं के सहारे हो सकता है यहाँ पर लोकोमोटिव जो होंगे, इंजन जो होंगे, ट्रेन को चलाने का काम भी किया जाएगा। सो गाइस अभी ये ब्रिज आप देख रहे हैं, यहाँ इसी के ऊपर अभी ट्रैक बिछाया जाएगा। ये टनल को कनेक्ट करके Reasi Railway Station को कनेक्ट करेगा। साथ में ही साइड पर आपको सरिया देख रहे हैं आप, और यहाँ से एक बार नीचे देख लेते हैं गाइस कितनी बहुत हाइट है भाई। यहाँ पर देखने से ही सिर चकरा गया है, तो ज्यादा देर तक नीचे नहीं देख सकते इसको, बहुत बहुत हाइट है भाई। और इस जगह पर बिछाया जाएगा रेलवे ट्रैक और ये सरिया आप देख रहे हैं इसी की सपोर्ट से, और इसी जगह पर रेलवे ट्रैक को बिछाया जाएगा। और सो गाइस वीडियो आपको कैसी लगी, अगर पसंद आई तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इसी तरह की अपडेट आपको यहाँ पर मिलती रहेंगी।